Hello foodies, welcome back. It's time for cooking and creativity. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बच्चों की favourite recipe Dora cake. Simple ingredients के साथ बनाएंगे। इसे हमने बनाए हैं गेहूं के आटे के साथ। देखिए कितना फ्लफ़ी एंड सॉफ्ट बना है। यहाँ पर मैं आपको फोल्ड करके भी दिखा रही हूँ और मैं यहाँ पर आपको तोड़कर भी दिखा रही हूँ। देखिए कितना परफेक्टली जालीदार बना है और बिल्कुल भी आटे की तरह ये आपको लगेगा ही नहीं। और ऊपर से मैंने यहाँ पर स्प्रेड किया है चॉकलेट सॉस। एकदम सिंपल तरीके से हम इसे बनाएंगे। चलो फिर इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। इसके लिए पहले यहाँ पर हमको मिक्सर जार में चीनी को ग्राइंड करके लेना है। चीनी को यहाँ पर एकदम पाउडर की तरह पीस कर लेना है, या फिर आपको मार्केट में शुगर पाउडर आपको अवेलेबल रहेगा वो भी आप ले सकते हो। एक चटनी रख दीजिए, उसमें डाल देंगे हम एक कप जितना गेहूं का आटा। यही सेम कप से हम बाकी सारे मेजरमेंट्स करेंगे। आप भी आपके हिसाब से जो भी आपके पास अवेलेबल है वो कप से आप मेजर कीजिए। और उससे मैंने आधे कप से भी कम मैदा लिया है उसके अंदर। फिर यहाँ पर आधा कप जितना मिल्क पाउडर लिया है। मिल्क पाउडर को डालने के बाद यहाँ पर मैंने दो चम्मच यहाँ पर कोको कोको पाउडर लिया है। कोको पाउडर को डालने के बाद यहाँ पर मैंने एक कप मैंने चीनी लिया है जो हमने पीस के रखे थे। अब ये सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को हमें इसको अच्छे से छान कर लेना है। देखिए कुछ इस तरह से एक बार हम छान कर लेने के बाद जो भी बचा कुचा है वो हमें इसे साइड में हटा देना है। अब यहाँ पर मैंने दो चम्मच हनी लिया है और साथ में मैंने यहाँ पर एक चम्मच वनीला एसेंस लिया है। इसे डालकर अच्छे से मिक्स करके लेना है। इन सारे मिक्सर को एक बार अच्छे से मिक्स करके लेंगे। उसके बाद हम इसमें दूध ऐड करेंगे। दूध ऐड करने से पहले ध्यान रखिए कि दूध का जो रूम टेम्परेचर है वो टेम्परेचर जो है वो रूम टेम्परेचर होना चाहिए। और दूध को डालकर इस तरह से हमें मिक्स करते रहना है। और दूध को एक साथ में आपको नहीं डालना है। यहाँ पर हम थोड़े थोड़े कर कर दूध को ऐड करेंगे। और मेजरमेंट के हिसाब से मैंने यहाँ पर एक कप जितना दूध लिया है और प्लस एक बड़ा चम्मच यहाँ पर मैंने दूध इस्तेमाल किया है, यानी कि एक कप के ऊपर मैंने एक बड़ा चम्मच दूध लिया है। और दूध को हम एक कप डालने के बाद कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी हो जाती है, लेकिन इसके बाद आप तुरंत दूध मत ऐड कर दीजिए, बस इसे मिक्स करते रहेंगे और फ्लफ़ी होने देंगे। और इसके बाद यहाँ पर मैंने एक चम्मच दूध और बेकिंग बेकिंग पाउडर यहाँ पर ऐड किया है। बेकिंग सोडा नहीं ऐड किया है मैंने। बेकिंग पाउडर को ऐड कर कर फिर मिक्स कर लीजिए। देखिए दूध मैंने यही कप से मेजर के हिसाब से लिया है। यहाँ पर अभी हमारा बैटर भी रेडी हो चुका है, इसे हम साइड में रख लेंगे। आपको अभी नॉन स्टिक की पैन लेना है। नॉन स्टिक की पैन ही लीजिए क्योंकि उसमें ही पैनकेक्स एकदम परफेक्ट आ जाएंगे और चिपकेगा नहीं। एक बार थोड़ा सा तेल डाल दीजिए फर्स्ट टाइम में और उसे टिश्यू पेपर की मदद से उसे वाइप कर दीजिए चारों तरफ से।
एक बार अच्छे से क्लीन करने के बाद यहाँ पर कोई भी आप स्पून लीजिए या फिर एक छोटी सी बाटी लीजिए, जो भी लीजिए, उसी कप के मेजरमेंट के हिसाब से हम इसमें पैनकेक्स बनाएंगे। यहाँ पर मैंने एक स्पून के मदद से, यहाँ पर वही स्पून के मदद से हम इसे pancake बनाएंगे। pancake का बैटर हमें डाल देना है और इसे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे हम इसे पकाएंगे ढककर। एक बार अच्छे से ये पक जाए एक साइड से तो इसे हम पलटेंगे और दूसरे साइड से भी इसे दो मिनट के लिए पकाएंगे। टाइमिंग आप रखिए क्योंकि यही टाइमिंग से हम बाकी सारे पैनकेक्स को रेडी करेंगे। फर्स्ट वाला pancake का टेक्सचर जो है बैक साइड का कुछ उस तरह से था क्योंकि हमने तेल इस्तेमाल किया था। उसके बाद के सारे पैनकेक्स के आपको बैक साइड के टेक्सचर एकदम परफेक्ट दिखेंगे। यहाँ पर देखिए मैं आपको ट्विस्ट करके दिखा रही हूँ पाँच मिनट के बाद। देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से दिख रहा है ना pancake. इसी तरह से हमें बाकी सारे पैनकेक्स को रेडी करके लेना है। बहुत ही आसानी से आप सारे पैनकेक्स को रेडी कर सकते हो, एकदम सिंपल तरीके से, बिल्कुल भी जलेगा नहीं है। एक बार आप टाइमिंग सेट करके रखोगे तो एकदम परफेक्ट तरीके से आपके पैनकेक्स रेडी हो जाएंगे। अब मैंने यहाँ पर डार्क चॉकलेट को मेल्ट करके लिया था और उसी को मैं अप्लाई कर रही हूँ pancake पे। आप चाहिए तो न्यूटेला लगा लीजिए या फिर आप इसके अंदर कोई भी स्ट्रॉबेरीज या बनानास आप कोई भी आप चीज़ डाल सकते हैं pancake के अंदर। इसे मैं आपको कट करके भी दिखा रही हूँ। देखिए कितने अच्छे से परफेक्टली पक चुका है और एकदम सॉफ्ट बना है। इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए। चैनल पे नहीं हो तो चैनल को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। Thank you for.